नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। तो दोस्तों, मुर्गी पालन का व्यवसाय दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है और मुर्गी पालन के व्यवसाय से हमारे भारतवर्ष में लाखों का मुनाफा कमाया भी जा रहा है। लेकिन आपको भी मुनाफा कमाना होगा तो दोस्तों आज का यह वीडियो देखना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों आपकी मुर्गी देसी हो या कौन सी भी हो दोस्तों, अगर उस मुर्गी की आपको उम्र बढ़ानी है और अगर आप यहां पर सहजन की पत्तों का, फूलों का और फली का इस्तेमाल करते हो तो दोस्तों किसी भी फार्म की कोई भी मुर्गी हो दोस्तों, कम से कम वह मुर्गी 180 दिन यानी 6 महीने ज्यादा जिएगी दोस्तों। इसका मतलब है दोस्तों आपका मुनाफा वहां पर 20 से 25% तक तो, तो वहां पर बढ़ने वाला है ही दोस्तों। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से सहजन का इस्तेमाल करके, यानी सहजन के पत्तों का, फूलों का, फली का इस्तेमाल करके हम मुर्गियों की जो जीवन यात्रा है वो किस तरह से 6 महीने से बढ़ा सकते हैं। इसलिए दोस्तों यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए। देखने के बाद अगर आपको यह वीडियो दिल से पसंद आता है, है तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान मित्रों के पास यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और साथ ही में दोस्तों आपका सब्सक्राइब रहा होगा तो वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड में आकर दिखने वाले लाल निशान को आप टच करके वहां पर कलर चेंज होने के बाद बगल में जो घंटी आती है उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर देंगे तो आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिल सकता है। और साथ ही में दोस्तों सबसे बड़ी बात कि आपके मन में कोई समस्या तकलीफ आती है तो कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजते रहिए। तो देखिए दोस्तों, सबसे बड़ी बात कि desimurgipalan में सबसे इंपॉर्टेंट होती है देसी मुर्गी। कौन सा भी मुर्गी पालन हो दोस्तों, उसमें मुनाफा कमाने के लिए सबसे बड़ी बात होती है कि आपकी मुर्गी कैसी है, उसकी जीवन यात्रा किस तरह से बढ़ाई जा सकती है। वैसे तो दोस्तों देसी मुर्गी की अगर बात करेंगे तो एक देसी मुर्गी लगभग आपको 3 साल तक अंडे देती है। लेकिन दोस्तों अगर आप उस मुर्गी को तंदुरुस्त रखेंगे या उसको सेहतमंद रखेंगे तो यह मुर्गी दोस्तों 3.5 साल तक भी जी सकती है। वैसे तो दोस्तों वहां पर सहजन का पौधे का या पत्तों का, फूलों का, फली का इस्तेमाल आप नहीं करोगे तो दोस्तों यह जो मुर्गी होती है वह कम से कम 2-2.5 साल में ही अंडा देना बंद कर देती है और साथ ही में दोस्तों वो वहां पर बीमारियों का कारण मर भी सकती है। लेकिन सहजन के प-, वहां पर पत्तों का, फूलों का और फली का इस्तेमाल करके ऐसा क्या होने वाला है कि जिससे हमारी मुर्गियों का जीवन क्रम यानी उम्र बढ़ने वाली है। आप भी लालायित होंगे और उत्साहित होंगे। तो दोस्तों करते हैं वीडियो की शुरुआत।
तो देखिए दोस्तों, असल में सहजन के पौधे में क्या होता है, तो दोस्तों सहजन के पौधे में होता है दोस्तों कैल्शियम। इस कैल्शियम के सेवन के कारण मुर्गियों की जो हड्डियां होती है वो सशक्त होती है और आने वाली जो बीमारियां होती है दोस्तों वो अपने आप चली जाती है। इसके कारण मुर्गी कम से कम छह महीने यानी 180 दिन तक ज्यादा जीती है। लेकिन अगर यह मुर्गी 180 दिन ज्यादा जिएंगी तो 70 से लेके 80 अंडे देते हैं और 10 के हिसाब से यह अंडे बेच देंगे दोस्तों तो 700 से लेके 800 का मुनाफा सिर्फ आपके फार्म में सहजन की फली का, पत्तों का और फूलों का इस्तेमाल करने से हो सकता है। दोस्तों वैसे तो अगर हम बात करेंगे भारतवर्ष की, तो जो कुपोषण की सबसे बड़ी समस्या थी, तो दोस्तों उस समस्या को दूर करने के लिए सहजन के पत्तों का वहां पर जो हम जो ये चावल आदि देते हैं दोस्तों, तो उसमें मिक्स करके दिया जाता था। इसके कारण ऐसा कहा जाता है कि इस कैल्शियम के कारण जो वहां पर विद्यार्थी होते थे तो उन विद्यार्थियों की जो समस्या है वो दूर होती थी दोस्तों। इसलिए यह देसी जुगाड़ आज हम यहाँ पर देखेंगे, क्योंकि इसे यूं ही मुर्गी पालन का ब्रह्मास्त्र नहीं कहा जाता है। अगर आप टोटल जानकारी देख लोगे तो आप भी बोलेंगे कि सच में देसी मुर्गी पालन में सहजन का पत्ता, फूल या फली वहां पर सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर सहजन के पत्तों का, फूलों का या पौधे का या फली का इस्तेमाल करके क्या-क्या फायदे हो सकते हैं, जिससे पूरी बात आपको समझ में आ सकती है। तो देखिए दोस्तों, फायदा नंबर एक, तो दोस्तों सहजन का अगर हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे, यानी सहजन का पत्ता हो, फूल हो या फली हो दोस्तों, इसका सेवन अगर हमारी मुर्गियां दिन ब दिन कर रही है तो दोस्तों हमारी मुर्गियों को वहां पर कैल्शियम मिलेगा। कैल्शियम मिलने के कारण दोस्तों मुर्गियों पर आने वाली बीमारियां जो होती है, जैसे कि रानीखेत हो, माटा हो, सीआरडी हो, कोराइजा हो या डायरिया, दोस्तों यह बीमारी उतनी कैपेसिटी से नहीं आ सकती है दोस्तों, इनकी पावर कम हो जाती है। और यह होती कम क्यों है दोस्तों, तो मुर्गियों के अंदर जो वहां पर रेजिस्टेंस पावर, बीमारियों के खिलाफ लड़ने की क्षमता बढ़ती है दोस्तों, यह बढ़ती है सिर्फ कैल्शियम से। और कैल्शियम कहां से मिल रहा है दोस्तों, तो कैल्शियम मिल रहा है हमें सहजन के पत्तों से, फूलों से और फलियों से। तो इतना कैल्शियम देने के बाद दोस्तों जब हमारी मुर्गियां वहां पर सशक्त होती है तो उनकी बीमारियों के खिलाफ लड़ने की क्षमता बढ़ जाती है। और इसके कारण दोस्तों एक एक मुर्गी लगभग 180 दिन तक कम से कम ज्यादा जीती है दोस्तों, उसकी उम्र बढ़ती है। और बढ़ने वाली उम्र दोस्तों वहां पर हमारा इनकम का सोर्स यानी मुनाफा भी बढ़ाती है। और दोस्तों सहजन का पत्ता हो, सहजन का फूल हो या फली हो, इसके लिए हमें अलग से खर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। हम आसानी से हमारी खेती बाड़ी में, गांव देहात में सहजन के पौधे लगा सकते हैं और इस यहाँ पर सहजन के पत्तों का, फूलों का, फलियों, इनसे मिलने वाले कैल्शियम का इस्तेमाल करके मुर्गी पालन के फार्म में आने वाली बीमारियों की पावर वहां पर कम कर सकते हैं दोस्तों, जिससे कि हमारा फार्म सेफ रह सकता है।
उसके बाद दोस्तों फायदा नंबर दो, यहाँ पर सबसे बड़ी बात क्या है कि हमने देखा ऊपरी पॉइंट में कि चलो वहां पर जो है कि कैल्शियम देने से बीमारियों का प्रतिशत कम होता है, लेकिन मुनाफा भी बढ़ता है, आपको समझ में आएगा। लेकिन फायदा नंबर दो दोस्तों, अगर हम सहजन की पत्तियों का, फूलों का या फलों का इस्तेमाल यानी फली का इस्तेमाल करते हैं दोस्तों, तो इसके कारण कैल्शियम मिलता है, ये तो हमने देखा, लेकिन यह कैल्शियम सिर्फ उनकी बीमारियां दूर नहीं करता है तो दोस्तों अंडों का प्रोडक्शन बढ़ता है। आपको मालूम नहीं होगा दोस्तों, तो कैल्शियम अगर हम मुर्गियों को देते हैं तो अंडों का प्रोडक्शन बढ़ता है, क्योंकि मुर्गियों को अंडा तैयार करने के लिए कैल्शियम चाहिए होता है दोस्तों, और ये नेचुरली मिलने वाला कैल्शियम मुर्गियों के लिए बेहद ही अच्छा होता है। इस कारणवश दोस्तों मुर्गियों का अंडों का प्रतिशत बढ़ता है दोस्तों। और सोचिए कि अगर आपकी मुर्गी साल भर में 20% भी अंडे ज्यादा देगी तो आपका मुनाफा 200 से लेकर 250 तक बढ़ेगा। और इसके कारण दोस्तों शहजन का पत्ता, सहजन का फूल और फली को ब्रह्मास्त्र यूं ही नहीं desimurgipalan में कहा जाता है दोस्तों। इसलिए अपनी फ्री रेंज में आप दो से लेके चार, चार से लेके आठ, कम से कम कुछ ना कुछ सहजन के पौधे जरूर लगाइए। उसके बाद दोस्तों फायदा नंबर तीन, अगर आपके पास सहजन का पौधा है दोस्तों, तो सहजन के पौधे से निकलने वाली पत्तियां, निकलने वाला फूल, निकलने वाली फली, इनके कारणवश दोस्तों हमारी मुर्गियों का, मुर्गियों को फीड मिलता है। और साथ ही दोस्तों सहजन के पौधे की जो मूलियां होती है वहां पर दोस्तों जो केंचुए होते हैं, कीड़े मकोड़े होते हैं, इनके कारण भी मुर्गियों का अच्छा खासा वहां पर फीड मिल जाता है दोस्तों उनको। और इसके कारण दोस्तों 20 से लेके 25 ग्राम तक आपका हर दिन का खर्चा बचता है। इसका मतलब है दोस्तों कि सहजन का पत्ता इतना गुणकारी है कि वो अपने आप इन मुर्गियों को फीड देता है दोस्तों, जिसके कारण हमारा फीड का खर्चा 20 से लेके 25% तक घटता है। और ये घटने के कारणवश दोस्तों अपने आप ही आपका मुनाफा दोस्तों वहां पर 20 से लेके 25% तक बढ़ता, बढ़ते जाता है दोस्तों। यह भी आप सोचिए, देखिए दोस्तों कि सहजन का जो पौधा होता है उसका फीड मुर्गियों को बहुत पसंद आता है, लेकिन ये सिर्फ फीड नहीं तो आयुर्वेदिक फीड है जो भूख भी भगाता है और रोग भी भगाता है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों फायदा नंबर चार, अगर आपके पास सहजन का पौधा हो, उसकी ऊंचाई बड़ी हो दोस्तों, तो इस सहजन के पौधे से हमें छांव मिलती है। दोस्तों आपको पता होगा तो अभी गर्मियों का मौसम चालू है और इस गर्मियों के मौसम में अगर मुर्गियों को छांव मिल नहीं पाती है तो उनका अंडों का प्रोडक्शन घटता है और साथ ही में मुर्गियों को हीट स्ट्रोक होने की संभावना होती है और लू लगने के कारण मुर्गियां मर भी सकती है दोस्तों। लेकिन अगर आपके पास यह सहजन का पौधा होगा कि जिसको बहुत कम पानी लगता है, उसके कारण दोस्तों मुर्गियों के शरीर में तो अच्छा खासा बदलाव होता है, लेकिन इस छांव के कारण अंडों का प्रतिशत बढ़ता है दोस्तों, इसलिए murgipallan में वहां पर शहजन के पौधे को दोस्तों ब्रह्मास्त्र कहा जाता है। फायदा नंबर पांच दोस्तों, अभी तक हमने देखा कि मुर्गियों को वहां पर क्या-क्या फायदे होते हैं, लेकिन दोस्तों किसान भाई को तो बहुत ज्यादा फायदे होते हैं। इसमें जो है दोस्तों शहजन की फलियां बेचकर भी आप मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं। अगर हम बात करें एक शहजन के पौधे की, तो दोस्तों एक शहजन का पौधा आपको साल भर में कम से कम 20 किलो के आसपास वहां पर जो है दोस्तों फली देता है। और इसको अगर आप 50 के हिसाब से बेचेंगे दोस्तों, कि जो भाव तो वहां पर सब तरफ है, तो इसके हिसाब से दोस्तों आपको जो है 1000 एक पौधे के पीछे मुनाफा मिलते जाता है दोस्तों। और एक बार पौधा लगाए तो 4-5 साल तक देखने की आवश्यकता नहीं है। इसके कारणवश दोस्तों आपको यहाँ पर देखना है कि जो यहाँ पर शहजन का पौधा है वह आपको बीमारियों के खिलाफ लड़ने की वहां पर जो है क्षमता विकसित कर रहा है, बीमारी आने नहीं दे रहा है। दूसरा, अंडों का प्रोडक्शन बढ़ा रहा है। तीसरी बात, छांव दे रहा है। और चौथी बात दोस्तों, आपको यहाँ पर जो है फलियां बेचकर इनकम भी हो रही है। और उसके साथ दोस्तों कौन सा भी पौधा हो तो मुर्गियां उस पर बैठती है, एक पौधे से दूसरे पौधे, पौधे से नीचे, नीचे से ऊपर करती है। इसके कारण मुर्गियों का व्यायाम होता है और यह व्यायाम होने के कारण अंडों का प्रतिशत तो बढ़ता है, लेकिन murgiyoki bimariयों के खिला-, खिलाफ लड़ने की क्षमता भी बढ़ती है। इसके कारण हमें मिलने वाला मुनाफा दोस्तों यूं ही दुगना या तिगुना नहीं होता है। इसलिए दोस्तों आज से आपको murgipallan के फार्म में जरूर शहजन के पौधे का इस्तेमाल करना है। इसलिए फ्री रेंज में आपका फार्म होगा, आपके पास जगह उपलब्ध होगी दोस्तों, तो 100% शहजन का पौधा लगा दीजिए। तो इस कारणवश दोस्तों शहजन का पौधा है गुणकारी, बहुत ही उपयोगी, यानी पौधा एक और उपयोग आने की इस तरह से पूरी बात है दोस्तों। तो आज का यह पूरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा तो जाते जाते एक लाइक कर दीजिए। लेकिन यहाँ पर एक बात सोचिए दोस्तों कि आप शेयर करना भूलते हैं। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram का इस्तेमाल करते वीडियो, वीडियो की लिंक शेयर कर दीजिए। और रही बात दोस्तों सब्सक्राइब की, तो सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो की दाएं तरफ निचली साइड में आकर दिखने वाले लाल निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटे आएंगे, उस घंटे को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। तो दोस्तों अभी आपको पता चला होगा कि यूं ही शहजन के पौधे को murgipallan में ब्रह्मास्त्र नहीं कहा जाता, क्योंकि इससे मिलता है फीड, मिलती है छांव, होता है व्यायाम, उसके साथ दोस्तों बीमारियों के खिलाफ लड़ने की क्षमता, बढ़ने वाला अंडों का प्रोडक्शन और फली से मिलने वाली एक्स्ट्रा इनकम, इतने ज़्यादा उपयोग इस प-, इस यहाँ पर पौधे के होने के कारण दोस्तों आपको शहजन का पौधा यहाँ से आगे आपके फार्म में ज़रूर लगाना है। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहेते चैनल INDIAN MURGIPALAN में आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का तहे दिल से बहुत बहुत आभार।